स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का exam Guruji by Arvind sir YouTube channel में। देखिए, आप जानते हैं गाइस की वैकेंसी आप सभी की आ चुकी है। जितनी ज़्यादा मेहनत कर सकते हो मेहनत कीजिए और अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, क्योंकि इस बार वर्दी लेना है। साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पे भर्ती आई है। मेरे प्यारे भाई, आप ये भी जानते हैं कि मैं आपकी डेली यूपी जीके की क्लास करवा रहा हूँ, क्योंकि UP POLICE के एग्ज़ाम में यूपी जीके का काफ़ी ज़्यादा अहम रोल होता है। इस वजह से यूपी जीके के क्वेश्चंस को आपको ज़रूर देख के जाना है। और मैंने जितने भी क्वेश्चंस करवाए हैं या जितनी भी हमारी सीरीज चली है, अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, यूपी जीके न्यू क्लास के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, आप जा करके सभी क्लास को आसानी से देख सकते हैं। पीडीएफ जो है मैं टेलीग्राम पर दे दूँगा। आज जो अपना गाइज चैप्टर है वो है यूपी के इतिहास, यानी यूपी यानी उत्तर प्रदेश के इतिहास से संबंधित जितने भी सवाल इंपॉर्टेंट बन सकते हैं वो सारे के सारे सवाल आज हम इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट लाजवाब वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए यूपी पीसीएस जे में सवाल पूछा गया है 12 फरवरी 2023 को। सवाल क्या कह रहा है कि 1924 में संयुक्त प्रांत यानी वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस शहर में संपूर्ण भारत से क्रांतिकारियों की बैठक बुलाई गई थी? 1924 में संपूर्ण उत्तर प्रदेश में, जिसे गाइस पुराना नाम संयुक्त प्रांत था, लेकिन 24 जनवरी को इसका नाम जो है ये बदल दिया गया। तो ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश के किस शहर में संपूर्ण भारत में क्रांतिकारियों की बैठक बुलाई गई थी? राइट आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा यहाँ पे कानपुर में। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कानपुर में बुलाई गई थी। समझिएगा, वर्ष 1924 में संयुक्त प्रांत यानी वर्तमान में उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में संपूर्ण भारत के क्रांतिकारियों की बैठक का आयोजन किया गया। साथ ही हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी H A H R A नामक क्रांतिकारी संगठन की भी स्थापना की गई, जिसके संस्थापक सदस्यों में सचींद्र नाथ सान्याल, रामप्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद्र चटर्जी और चंद्रशेखर आजाद जो थे ये एच आर ए के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे। अगला है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस नगर में सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? आपको ये बताना है कि उत्तर प्रदेश के किस नगर में सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। पहला अधिवेशन जो है गाइस ये उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा डी ऑप्शन इलाहाबाद में। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका इलाहाबाद में। देखिए गाइस, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है इसका जो अधिवेशन है ये उत्तर प्रदेश में पहली बार ये इलाहाबाद में हुआ था। और ये कब हुआ था तो ये ध्यान रखिएगा, ये जो है चौथा अधिवेशन था और ये 1988 में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। और इस अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? जॉर्ज मूल। ध्यान रखिएगा, अठारह सौ बानवे तथा 1910 में भी कांग्रेस का अधिवेशन इलाहाबाद में भी आयोजित हुआ, यानी 1988 और अठारह 1910 में भी ये जो है कांग्रेस का अधिवेशन ये इलाहाबाद में ही आयोजित हुआ था, ठीक है। और उल्लेखनीय है कि बनारस में 1905 में, लखनऊ में 1899 में और 1916 में, क्योंकि गाइस एक, एक तरीके से कहा जाए तो फिर से हुआ था 1916 में, है ना, और 1936 में कानपुर में और 1925 में आयोजित हुआ था। तो ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, 1899, 1916, 1936 में लखनऊ में और 1925 कानपुर में आयोजित हुआ था। अगला है कि उत्तर प्रदेश में वैष्णववाद के सनकादि संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश में वैष्णववाद के सनकादि संप्रदाय के संस्थापक कौन थे। और मेरे प्यारे भाई, आपके लिए जितनी भी क्लास हो रही है, चाहे वो हिंदी की क्लास हो रही हो, चाहे वो आपकी जीके की क्लास हो रही हो, सभी क्लास को जरूर देख लिया करो, आपको बहुत ज़्यादा मदद, मदद मिलेगी, मैं ये कह सकता हूँ। उत्तर प्रदेश में वैष्णववाद के जो सनकादि संप्रदाय के संस्थापक थे ये कौन थे, ये आपसे पूछा गया है। राइट आंसर जो हो जाएगा आपका यहाँ पे ये हो जाएगा Nimbark, option number A correct answer हो जाएगा निम्बार्क। देखिए उत्तर प्रदेश में वैष्णववाद के सनकादि संप्रदाय के संस्थापक निम्बार्क थे। इस संप्रदाय के अन्य नाम जो हैं ये हंस संप्रदाय और देवर्षि संप्रदाय भी है। तो आपसे पूछा जाए कि सनकादि संप्रदाय का अन्य नाम क्या है, तो यह हंस संप्रदाय भी है और देवर्षि संप्रदाय भी है। निम्बार्क जो है गाइस, ये संप्रदाय भारत के प्रमुख संप्रदायों में से एक गिना जाते थे और इस संप्रदाय का जो प्राचीन मंदिर है ये मथुरा में ध्रुव टीले पर स्थित बनाया जाता था, ध्यान रखिएगा। अगला है कि किस फ्रांसीसी यात्री ने काशी को भारत का एथेंस कहा था? इंपॉर्टेंट सवाल है, फटाफट बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। अगर आपको ये गाइस क्लास अच्छी लगती है तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। तो देखिए किस फ्रांसीसी यात्री ने काशी को भारत का एथेंस कहा था, ये सवाल आपसे पूछा जा रहा है। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा बर्नियर ने, option number D correct answer हो जाएगा बर्नियर ने। अगला है कि चंदावर के युद्ध जो कि ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ, राजा जयचंद मोहम्मद शाह गौरी से पराजित हुआ। चंदावर की वर्तमान स्थिति जो है ये क्या है? देखिए चंदावर का युद्ध जो है ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ, राजा जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच हुआ, जिसमें मोहम्मद जो गाइस राजा जयचंद है ये मोहम्मद गौरी से पराजित हुआ, यानी कि मोहम्मद गौरी जो है इसमें विजयी हुआ था। और चंदावर की जो वर्तमान स्थिति है ये कहाँ पे है, आपको ये बताना है। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश के इटावा जनपद में यमुना नदी के तट पर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश के इटावा जनपद में यमुना नदी के तट पर। ऑप्शन नंबर ए आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा एक सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है। सही आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन हुलास। हुलास जो है ये सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल है और ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा गाइज यहाँ पे देख लीजिए जो रोपड़ है ये कहाँ पे है? रोपड़ जो है गाइज ये आपका ये पंजाब में है। जो मांडा है गाइज ये कहाँ पे है? तो ये आपका जम्मू, जम्मू में है, ठीक है, जम्मू में है। और बनवाली तो आप जानते ही हैं कि जो बनवाली है आपका ये कहाँ पे है, ये आपका हरियाणा में है। राखीगढ़ी और बनवाली दोनों ही आपके हरियाणा में है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्रांतिकारी काकोरी ट्रेन कांड से संबंधित नहीं था? आपको ये बताना है कि इसमें से कौन क्रांतिकारी ऐसे हैं जो काकोरी ट्रेन कांड में संबंध जो संबंधित हैं ये नहीं थे। बताइए राइट आंसर क्या होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी। जो खुदीराम बोस हैं गाइस, ये काकोरी ट्रेन कांड से संबंधित नहीं थे। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए जो काकोरी ट्रेन कांड है इससे संबंधित खुदीराम बोस का संबंध बिल्कुल भी नहीं था। जो काकोरी ट्रेन कांड है गाइस, इसके बारे में समझिए। 30 अप्रैल 1908 को खुदीराम बोस और प्रफुल्ल कुमार चाकी ने किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंकने के आरोप में खुदीराम बोस को 11 अगस्त 1908 को लगभग 18 वर्ष की आयु में मुजफ्फरपुर जेल में फांसी दे दी गई थी। जबकि ट्रेन कांड में जो संबंधित थे वो थे राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां और चंद्रशेखर आज़ाद। ये जो थे ये ट्रेन कांड में संबंधित हैं। और जो काकोरी ट्रेन कांड है मेरे प्यारे भाई समझिएगा, जो काकोरी ट्रेन कांड है इससे संबंधित खुदीराम बोस का संबंध बिल्कुल भी नहीं था। हाँ, अगर आपसे ये पूछा जाए कि किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर जो बम फेंकने का आरोप है ये किसके ऊपर लगाया गया था, तो ध्यान रखिएगा ये जो है खुदीराम बोस और प्रफुल्ल कुमार चाकी के ऊपर लगाया गया था, जिसमें खुदीराम बोस जो है इनको फांसी दे दी गई थी ग्यारह अगस्त 1908 को मुजफ्फरपुर जेल में, ठीक है। अगला सवाल है कि वर्तमान उत्तर प्रदेश में भारत के प्राचीनतम 16 महाजनपदों में से कुल कितने महाजनपद स्थित हैं? आपको ये बताना है कि वर्तमान में भारत के प्राचीनतम 16 महाजनपद थे, जिसको गाइस कहा जाए तो अंगुत्तर निकाय से इसकी जानकारी मिलती है। और 16 महाजनपद में से कितने महाजनपद जो थे ये उत्तर प्रदेश में स्थित थे? राइट आंसर हो जाएगा आठ महाजनपद। और ये आठ महाजनपद कौन कौन से थे वो आप देख लीजिए यहाँ पर। मेरे प्यारे भाई देखिए, महाजनपद आपका काशी जो कि कहाँ पे है गाइस, एक तरीके से कहा जाए तो वाराणसी के आसपास, और राजधानी जो है इसकी ये वाराणसी ही थी। जो गाइस महाजनपद है वत्स, राजधानी इसकी कौशाम्बी है, ये इलाहाबाद के आसपास के क्षेत्रों में था। कौशल जो है आपका ये फैजाबाद के आसपास क्षेत्रों में था, राजधानी जो है इसकी ये श्रावस्ती थी। मल्ल जो है ये भी उत्तर प्रदेश के देवरिया के आसपास था और जो इसकी राजधानी थी ये कुशीनारा थी। चेदी जो है ये बुंदेलखंड के आसपास था और जो इसकी राजधानी थी ये थी शक्तिमती। कुरु जो है गाइस ये मेरठ, दिल्ली, थानेश्वर के आसपास का क्षेत्र है और जो इसकी राजधानी थी वो थी इंद्रप्रस्थ। जो सूरसेन है ये मथुरा के आसपास है और मथुरा इसकी राजधानी थी। पांचाल जो है गाइस ये अहिछत्र इसकी राजधानी हो जाएगी। बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद के आसपास के क्षेत्रों में पांचाल भी है। तो ध्यान रखिएगा ये आठ ऐसे महाजनपद हैं जिनकी स्थिति उत्तर प्रदेश में थी। जबकि गाइस कहा जाए कि प्राचीनतम काल में कुल कितने महाजनपद थे तो वो थे सोलह, जिसमें से आठ उत्तर प्रदेश के ही थे। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा सही है। मेरे प्यारे भाई अभी अभी आपने देखा है और उसके बाद आपको नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन भी करना है। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा।
अब समझिएगा यहाँ पे जो कुरु है गाइस, इसकी राजधानी क्या हो जाएगी? इंद्रप्रस्थ, क्योंकि ये दिल्ली के आसपास क्षेत्रों से संबंधित था तो ये हो जाएगी आपकी इंद्रप्रस्थ, ठीक है। और इसके अलावा गाइस कहा जाए तो पांचाल जो है इसकी राजधानी हो जाएगी अहिछत्र, कौशल की राजधानी जो हो जाएगी साकेत और वत्स की राजधानी हो जाएगी कौशाम्बी। तो क्या हो जाएगा पहले चार तीन एक दो, चार तीन एक दो यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चार तीन एक दो आपका option number B correct answer हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि नवाब शुजाउद्दौला की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा बहु बेगम का मकबरा ये निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? आपको ये बताना है कि नवाब शुजाउद्दौला की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा जो कि बहु बेगम का मकबरा है यह उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? Question number ten, right answer हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फैजाबाद में। Option number D correct answer हो जाएगा, फैजाबाद में है। ऑप्शन डी आपका जो है बिल्कुल करेक्ट परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि जौनपुर के सरकी वंश के अंतिम शासक कौन थे? आपको ये बताना है कि जौनपुर के सरकी वंश के अंतिम शासक कौन थे। देखिए अगर आपको ये सवाल कठिन लग रहा है गाइस तो आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आप ये जानते हो कि जो भी मैं क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ये पी वाई क्यू हैं यानी प्रीवियस ईयर हैं, तो आपको सभी प्रश्नों को ध्यान देना है और सभी प्रश्नों को आपको अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि मैं वही क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो आपके एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी रख रहा है, या गाइस कहा जाए कि जो आपके एग्जाम में आने की संभावना ज़्यादा है मैं वही क्वेश्चन आपके करवा रहा हूँ। तो गाइस आपको ध्यान रखना है। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि जौनपुर के सरकी वंश के अंतिम शासक कौन थे? राइट आंसर जो हो जाएगा आपका यहाँ पे ये हो जाएगा option number A Hussain Shah, option A correct answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि निम्न में से कौन एक 1924 के कानपुर षड्यंत्र मामले में शामिल नहीं थे? राइट आंसर हो जाएगा आपका यम ए अंसारी जो है इसमें शामिल नहीं थे। Option number D correct answer आपका हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई अगर आपसे पूछा जाए कि कानपुर षड्यंत्र कांड जो है कब हुआ था तो 17 मार्च 1924 को हुआ था, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला है कि हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी जो है यह भारत के किस राज्य में स्थित है? यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2021 में पूछा गया है कि हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी जो है यह भारत के किस राज्य में स्थित है। सही उत्तर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा option number D Uttar Pradesh में। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है तो इसकी एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से लगभग 15 किलोमीटर के दक्षिण में स्थित मांडी गांव हड़प्पा सभ्यता का एक नवीन स्थल है। ये खेत की जुताई के दौरान भारी मात्रा में सोने के छल्ले, मिट्टी के बर्तन और टुकड़े और ईंटें जो हैं यहाँ से प्राप्त हुई थी। तीन अलग-अलग आकार प्रकार के सोने के छल्ले मिलने से ऐसा अनुमान किया जाता है कि इनका प्रयोग मुद्रा के रूप में किया जाता था तथा इस स्थल पर कोई एक टकसाल गृह रहा होगा, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला है कि शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान निम्नलिखित में से किस राज्य के विरुद्ध था? आपको ये बताना है कि जो शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान था ये निम्न में से किस राज्य के विरुद्ध था।
राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा कालिंजर के विरुद्ध। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो शेरशाह सूरी हैं, इनका अंतिम अभियान जो है कालिंजर के विरुद्ध था। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा स्थल जो कि एक पुरा स्थल है, यह उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है। देखिए यहाँ पे हुलास और आलमगीरपुर और मांडी जो है ये उत्तर प्रदेश में है। देसलपुर जो है आपका ये उत्तर प्रदेश में नहीं है। देसलपुर जो है आपका ये गुजरात के कच्छ के रण में स्थित है। तो आपसे पूछा जाए कि देसलपुर कहाँ पे है, तो ये गाइस एक प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है और ये जो है गुजरात के कच्छ में है, ध्यान रखिएगा। अगला है कि कन्नौज पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहाँ का जो शासक था ये कौन था? कन्नौज पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? सही उत्तर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा वहाँ का शासक राज्यपाल था। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि मध्यकाल के, मध्यकाल में उत्तर प्रदेश के किस जनपद को शिक्षा का केंद्र होने के कारण सिराज ए हिंद कहा जाता था? आपसे सवाल पूछा जाएगा कि मध्यकाल में उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र को सिराज ए हिंद कहा जाता था? राइट आंसर हो जाएगा जौनपुर को। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जौनपुर को। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका ये बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझिएगा, मध्यकाल में जौनपुर शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र होने के कारण उसे सिराजी हिंद कहा जाता था। शेरशाह सूरी एवं मलिक मोहम्मद जायसी ने जौनपुर में ही शिक्षा प्राप्त की थी। बीबी राजा बेगम का मदरसा जो है ये भी जौनपुर की प्रसिद्ध शिक्षा संस्था ही थी। इसका निर्माण जो है सरकी शासक महमूद शाह की पत्नी बीबी रजा ने करवाया था, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रयागराज उत्तर प्रदेश के किले पर अंग्रेजों का अधिकार स्थापित हुआ? प्रयागराज जो कि उत्तर प्रदेश में है, इसके किलों पर अंग्रेजों का अधिकार जो है ये कब स्थापित हुआ था? इसका आंसर आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 18, राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? और भाई अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि आपके लाइक, आपके शेयर एंड आपके सब्सक्राइब से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो, ठीक है। सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा 1797 में, यानी सत्रह सौ सत्तानवे में। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ सत्तानवे। देखिए सत्रह सौ सत्तानवे में प्रयागराज के किले पर अंग्रेजों का अधिकार जो है स्थापित हो गया। शुजाउद्दौला के पश्चात आसफुद्दौला और फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में उसके भाई सादतुल्ला जो हैं गाइस, यानी सादतुल्ला या सादत अली जो हैं ये अवध के नवाब बने थे। सादत अली जो हैं इन्होंने 1801 में प्रयागराज सहित कई अन्य क्षेत्रों को भी अंग्रेज को सौंप दिया, जिसके बदले में उसे सुरक्षा की गारंटी जो है प्राप्त हुई थी। अगला है कि उत्तर प्रदेश के विभिन्न स्थानों में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के संदर्भ में सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पे आपको गाइस इसका मिलान करना है और उसके बाद सही उत्तर बताना है।
देखिए मेरठ का जो गाइस अधिवेशन है ये 1946 में हुआ था और जो यहाँ पे कानपुर का अधिवेशन है ये आपका 1925 में हुआ था। और अगर आपसे पूछा जाए कि लखनऊ का अधिवेशन तो 1916 में हुआ और बनारस का अधिवेशन जो है 1905 में हुआ। तो क्या हो जाएगा, पहले आपका यहाँ पे तीन, फिर चार और फिर एक और फिर दो, यानी चौंतीस बारह, यानी option number C correct answer हो जाएगा। चौंतीस बारह option number C correct answer आपका हो जाएगा। इसके एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि मेरठ जो है इसका अधिवेशन कब हुआ तो 1946 में हुआ। अध्यक्षता किसकी थी तो जे बी कृपलानी की। अगर आपसे पूछा जाए कि जो इकतालीसवां कांग्रेस अधिवेशन कानपुर में हुआ कब हुआ, 1925 में हुआ। अध्यक्षता किसकी थी तो ये सरोजिनी नायडू की थी। लखनऊ अधिवेशन जो है ये कांग्रेस अधिवेशन का बत्तीसवां अधिवेशन था। इसमें अंबिकाचरण मजूमदार जो है इन्होंने अध्यक्षता की और 1916 में घटित हुआ। बनारस का जो अधिवेशन 1905 में हुआ और इसकी अध्यक्षता जो है गोपाल कृष्ण गोखले ने की, इस बात को आप ध्यान रखें। अगला सवाल है आपके सामने कि निम्नलिखित में से किस वर्ष उत्तर प्रदेश का प्रायः संपूर्ण क्षेत्र बंगला प्रेसिडेंसी सॉरी बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके आगरा प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया। आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष उत्तर प्रदेश के वर्तमान में जो गए संपूर्ण क्षेत्र बंगाल प्रेसिडेंसी है इसको अलग करके आगरा प्रेसिडेंसी के अधीन कब कर दिया गया। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा 1833 में, यानी 1833 में। ऑप्शन नंबर बी आपका जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कोयल के लिए गाइस कहा जाए तो ये अलीगढ़ प्रसिद्ध है, महोत्सव नगर के लिए महोबा, महोदय श्री के लिए कन्नौज, लेकिन जोजाक भुक्ति के लिए कौशाम्बी जो है ये प्रयोग में नहीं या फिर स्थिति नहीं। देखिए जो यहाँ पे गाइस मध्यकालीन उत्तर प्रदेश के शहर हैं जैसे जोजाक भुक्ति जो ये है आपका ये बुंदेलखंड से संबंधित है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा आपका यहाँ पे वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो भी डियर ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं बिल्कुल सही, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता था। अभी ऊपर भी लिखा ही है कि महोदय श्री के नाम से कन्नौज को जाना जाता था, कोल या कोली कोयल के नाम से अलीगढ़ को और महोत्सव नगर के नाम से महोबा को, जोजाक भुक्ति के नाम से बुंदेलखंड को जाना जाता था। हमसे सवाल पूछा गया कि महोदय श्री के नाम से किसे जाना जाता था, तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कन्नौज को। Option number D correct answer आपका हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप सभी के लिए जीके के 5000 से अधिक क्वेश्चंस की एक ई बुक लॉन्च की गई है। इस ई बुक पे अभी आपको 60% का डिस्काउंट मिल रहा है। ये आपको मात्र उनतालीस रुपये में अभी के लिए मिल रही है। ये ई बुक जो है ये यूपी पुलिस एग्जाम को टारगेट करके तैयार की गई है। इस ई बुक में आपको guys history, geography, economic, constitution, science, physics, chemistry, biology और स्टैटिक्स जीके के पाँच हज़ार क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेगा।
अगर आपको ये ई बुक लेना है तो आप इस दिए गए नंबर पर Whatsapp कीजिए। नंबर है eight nine four eight double six seven six five two, eight nine four eight double six seven six five two. इस पर आपको Whatsapp करना है, आपको यहाँ से ये ई बुक मिल जाएगी। इस ई बुक का डेमो रिव्यू मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक। तो एक बार आप यहाँ पर इस ई बुक का डेमो रिव्यू देख लो, कितने बेहतरीन तरीके से UP POLICE एग्जाम को टारगेट करके तैयार की गई है और कितने लाजवाब कंटेंट के साथ ये तैयार की गई है। मेरे प्यारे भाई, आपको बता दें कि ये ई बुक जो है आपकी इमेज एंड कलरफुल और साथ में की पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। पूरे दो सौ इक्यानवे पेज की है। इस पर भी सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, आपको मात्र उनतालीस रुपये की मिल जाएगी। जितने भी क्वेश्चन है आपके ये सिलेबस वाइज यहाँ पे दिए गए। सो गाइज, अगर आपको लेना है तो आप इस दिए गए नंबर eight nine four eight double six seven six five two पर Whatsapp कीजिए, यहाँ से आपको ये ई बुक मिल जाएगी, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है आपके सामने कि अंग्रेज के विरुद्ध बनारस विद्रोह का नेतृत्व जो है ये किसने किया था? अंग्रेजों के विरुद्ध बनारस विद्रोह का नेतृत्व जो है किसने किया था? राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा राजा चेत सिंह ने। ऑप्शन नंबर सी आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए अंग्रेजों के विरुद्ध बनारस विद्रोह जो कि सत्रह सौ अस्सी इक्यासी के बीच हुआ, इसमें जो गाइज नेतृत्व है राजा चेत सिंह ने किया था। वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ अठहत्तर में राजा चेत सिंह से पाँच लाख रुपया युद्ध करके, युद्ध कर के रूप में मांगा था, ठीक है। चेत सिंह द्वारा मांगी गई रकम न देने पर वारेन हेस्टिंग्स ने उसे गिरफ्तार कर लिया। फलस्वरूप चेत सिंह के सैनिकों ने इस दुर्व्यवहार पर विद्रोह कर दिया और हेस्टिंग ने इस विद्रोह को सरलता से दबा दिया। और साथ में जो चेत सिंह के भतीजे थे महीप नारायण को इन्होंने उसको राजा बना दिया और 40 लाख रुपए वार्षिक कंपनी को देना स्वीकार भी कर लिया गया। बनारस विद्रोह जो है आपका ये सत्रह सौ अस्सी इक्यासी के बीच हुआ था, आप इस बात को ध्यान रखिएगा। काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश के किस शहर में फांसी दी गई थी? आपको ये बताना है कि काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश के किस शहर में फांसी दी गई थी? राइट आंसर हो जाएगा गोरखपुर में। ऑप्शन नंबर बी आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, गोरखपुर में फांसी दी गई थी। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है, अब यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा। उन्नीस दिसंबर 1927 को पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में काकोरी के षड्यंत्र केस के रूप में फांसी दी गई और 9 अगस्त उन्नीस सौ पचास पच्चीस को काकोरी षड्यंत्र के आरोप में राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी और जो गाइस अशफाक उल्ला खां हैं और जो रोशन सिंह हैं, इनको फांसी दे दी गई थी। राम प्रसाद बिस्मिल का जो जन्म है ये ग्यारह जून अट्ठारह सौ सत्तावन को शाहजहाँपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है यहाँ पे हुआ था। मेरे प्यारे भाई, उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदल करके काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश में स्वाधीनता आंदोलन के समय ही एक अन्य एका बृहद जन आंदोलन प्रारंभ हुआ, इसका नेतृत्व जो है किसने किया था?
सही आंसर हो जाएगा इसका नेतृत्व जो है मदारी मदारी पासी ने किया था। Option number D correct answer हो जाएगा मदारी पासी ने। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है ये कब हुई थी और कहाँ पे? अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है कब और कहाँ पे हुई? राइट आंसर हो जाएगा 1936 में लखनऊ में। Option number C correct answer हो जाएगा 1936 लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा की जो स्थापना है ये हुई थी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं कि लखनऊ में स्थापित अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया था? इसका आंसर आप बताएंगे, लखनऊ में स्थित अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में किसे चुना गया था? सही आंसर हो जाएगा आपका एन जी रंगा को। Option number B correct answer हो जाएगा एन जी रंगा को। ऑप्शन बी आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक, उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक का एक ऐतिहासिक पूर्वकाल है, इसमें निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित है? क्वेश्चन नंबर 28। सही आंसर हो जाएगा बुद्ध, राम और नवाब। बुद्ध, राम और महाराज जो हैं ये इस उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक के एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पूर्वकाल में शामिल थे। नवाब जो है शामिल नहीं थे। एक मिनट, नवाब ही शामिल थे भाई, महाराज थोड़ी थे। तो ये हो जाएगा बुद्ध, राम और नवाब, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल है कि अवध राज्य का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय जो है कब हुआ था? अवध राज्य का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय जो है ये कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर 29, जल्दी से बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। सही आंसर हो जाएगा 1856 में। ऑप्शन नंबर ए आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 1856 में। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है आपके सामने, क्या कह रहा है कि मंगल पांडे जो हैं सिपाही थे। देखिए सवाल गलत पूछा गया था, ये यूपीपीएससी, अ, कानून को पेपर में पूछा गया था, लेकिन ये सवाल गलत पूछा गया था क्योंकि मंगल पांडे जो है गाइस ये चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के, अ, जो सैनिक थे, तो ये कौन से थे? चौंतीसवें थे। तो यहाँ पे उन्नीसवीं, यहाँ पे उनचासवीं, यहाँ पे पच्चीसवीं और यहाँ पे चौरानवेवीं, तो ये गलत है। चौंतीसवीं आपका जो है बिल्कुल सही आंसर होगा चौंतीसवीं। देखिए मंगल पांडे अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ, अठारह सौ छब्बीस से अठारह सौ सत्तावन के बीच बैरकपुर की छावनी में सैनिक थे और चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री की पैदल सेना में इन्होंने चौदह नवंबर, सॉरी, नवंबर के चौदह सौ छियालीस के सिपाही थे, ठीक है, यानी चौदह सौ छियालीस बैच के। मंगल पांडे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के अग्रदूत भी माने जाते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि महालवाड़ी प्रणाली जो है ये कहाँ लागू की गई? महालवाड़ी प्रणाली जो है कहाँ लागू की गई? सही आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश में। जो भी ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि महापरिनिर्वाण मंदिर जो है ये कहाँ पे स्थित है? महापरिनिर्वाण मंदिर जो है ये कहाँ पे स्थित है, इसका आंसर आप बताएंगे। जैसा आप जानते ही हैं कि गौतम बुद्ध जी का जो महापरिनिर्वाण हुआ था ये कुशीनगर में हुआ था, तो मंदिर भी जो है ये कहाँ पे, कुशीनगर में है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। महापरिनिर्वाण मंदिर जो है कुशीनगर में है, ऑप्शन ए आपका जो है बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि महर्षि वाल्मीकि आश्रम जो है कहाँ स्थित है?
महर्षि वाल्मीकि आश्रम जो है कहाँ पे स्थित या फिर स्थापित है? राइट आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिठूर में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बिठूर में। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हज़ार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया था वो कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा नैमिषारण्य, जो कि सीतापुर में है। Option number D correct answer हो जाएगा नैमिषारण्य। अगला सवाल क्या देखते हैं। अगला सवाल है कि प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ जनपद में से किस एक में उपस्थित है? मैंने अभी बताया कि जो गाइस नैमिषारण्य है ये कहाँ पे है? ये है उत्तर प्रदेश के सीतापुर में। ऑप्शन नंबर सी आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के सीतापुर में है। अगला है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। यहाँ पे गाइस सूची फर्स्ट में जो उत्तर प्रदेश के कुछ ऐतिहासिक नगर दिए गए हैं, सूची सेकंड में उनसे संबंधित स्थान दिए गए हैं। मिलान करके सही उत्तर का चयन करना है। समझिएगा यहाँ पे जो चौरासी गुंबद है आपका ये कहाँ पे है मेरे प्यारे भाई? तो ये आपका जालौन में है। यहाँ पे आप समझिए जो गाइस जामा मस्जिद है ये आपके कहाँ पे है? तो जो जामा मस्जिद है आपकी मुरादाबाद में है। और जो गाइस यहाँ पे बौद्ध स्तूप है आपका, बौद्ध स्तूप ये कुशीनगर में है। और जो गाइस यहाँ पे कामदगिरी पर्वत है आपका चित्रकूट में है। तो क्या हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित कीजिए, नीचे देखिए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, समझिएगा यहाँ पे, समझिएगा थोड़ा सा, जो यहाँ पे कौशाम्बी है, यहाँ पे गाइस जो स्तूप है यह है रामाभर स्तूप, ठीक है, नहीं जो कौशाम्बी है यहाँ पे आपका घोषित रा, घोषिता राम मठ। और जो गाइस कुशीनगर है, जो कुशीनगर है आपका, कुशीनगर में है आपका रामाभर स्तूप। जो सारनाथ है आपका, सारनाथ में धमेक स्तूप है। और श्रावस्ती में गाइस कहा जाए तो आपका सहेत महेत है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है दो तीन एक चार, ये बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से अमीर खुसरो किस स्थान से संबंधित हैं? अमीर खुसरो का जो गाइस स्थान है ये कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा Patiali, option number B correct answer हो जाएगा पटियाली। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि कालपी नगर किस नदी के तट पर स्थित है? कालपी नगर जो है किस नदी के तट पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा यमुना नदी के, option number B correct answer आपका हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर कौन सा है? उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर जो है यह वाराणसी, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई बाकी बच्चे इकतालीस नंबर सवाल, ये गाइस मैं आप कल की वीडियो में कंप्लीट करूंगा। और आज की हमारी मेहनत आप सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अगर अच्छी लगी तो लाइक करके जाना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो मेरे प्यारे भाई, ताकि आपको आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन मिला करे। और जितनी ज़्यादा मेहनत कर सकते हो मेहनत कीजिए, अपना हंड्रेड परसेंट देने की पूरी कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर आप इसमें सिलेक्शन नहीं ले सकते हो तो फिर कहीं भी सिलेक्शन नहीं ले पाओगे, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो मेरे प्यारे भाई इसमें नहीं तो कहीं नहीं, ये बात आप ध्यान रखिएगा। जी जान शिद्दत के साथ लगे रहिए, पूरी मेहनत करते रहिए, मैं आपके साथ हूँ गाइज। आपके लिए जो भी क्लासेस मैं ले पाऊँगा क्लासेस लेकर आऊँगा, जो भी क्लासेस आपके लिए होती हैं आप सभी क्लास को देखा कीजिए, चाहे गाइज वो आपकी हिंदी की हो, चाहे वो आपकी मैथ की रीजनिंग की हो, ठीक है। तो आज की इस बेहतरीन लाजवाब वीडियो से नहीं मिलते हैं इसके बाद एक और नई खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद। जय।